Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 7। तो ध्यान दीजिएगा, write the cubes of five natural numbers which are multiples of seven and verify the following. The cube of a multiple of seven is a multiple of seven to the power three. तो करना क्या है यहाँ पर कि हमें फाइव नेचुरल नंबर्स ऐसे लेने हैं जो मल्टीपल्स ऑफ सेवन हों। तो हमें ढूंढना पड़ेगा कि मल्टीपल्स ऑफ सेवन क्या होंगे। तो देखिए सेवन में यदि मल्टीप्लाई करेंगे आप वन से, जो मिलेगा, ये जो सेवन मिला, हम बोलेंगे कि seven is a multiple of seven. और सेवन में यदि हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा हमें फोर्टीन, तो हम बोलेंगे fourteen is a multiple of seven. Similarly fourteen seven into three करेंगे ट्वेंटी वन आ जाएगा, twenty one is also a multiple of seven. Likewise you can find as much multiples of seven as you want. Okay, five multiples of seven, five multiples of seven. हमें करना क्या है यहाँ पर, Cube निकालना है सबका, और Cube निकाल कर देखना है नीचे वाला जो है सेंटेंस वेरीफाई हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पर क्या वेरीफाई करना है, यहाँ पर ये करना है कि यदि जो मल्टीपल ऑफ सेवन है, जो ये सारे नंबर्स हैं, उसका यदि Cube करते हैं हम, Cube करने पर जो मिलेगा क्या वह मल्टीपल ऑफ सेवन Cube होगा, बस यही वेरीफाई करना है। चलिए सबका पहले Cube निकालते हैं और फिर हम वेरीफाई कर पाएंगे। Cube of seven, cube of fourteen. Okay, तो मैंने सबका Cube यहाँ पर लिख दिया है। अब यहाँ पर हमें बस चेक करना है कि क्या ये जो क्यूब्स आए हैं, सेवन का Cube आया है थ्री फोर्टी थ्री, फोर्टीन का Cube आया है three thousand seven hundred forty four, twenty one का Cube है nine thousand two hundred sixty one, twenty eight का Cube है two thousand one sorry twenty one thousand nine hundred fifty two and cube of thirty five is forty two thousand eight hundred seventy five. हमें चेक करना है कि जो Cube हैं इनके अंदर जो है मल्टीपल ऑफ, मतलब ये ये सारे के सारे जो है multiple of seven to the power three हैं या नहीं। मतलब ये चीज़ multiple of seven to the power three, मतलब इसमें seven to the power three छुपा हुआ है, इसमें भी seven to the power three छुपा हुआ है। तो हम कैसे इसको पता लगा पाएंगे? तो देखिए ध्यान से, यहाँ पर देखिए seven to the power three already यहाँ पर लिखे थे हम और इक्वल टू आया था थ्री फोर्टी थ्री, तो इसको हम लिख सकते हैं बिल्कुल इस तरीके से seven to the power three multiplied by one. देखिए यहाँ पर बिल्कुल दिख रहा है कि this number this number is a multiple of multiple of what, seven to the power minus seven seven to the power three. Similarly हम यहाँ पर फाइंड करेंगे, तो देखिए ध्यान से, इसके लिए इसको फाइंड करने के लिए हम इसका यूज करेंगे फोर्टीन टू the power three. तो फोर्टीन टू पावर थ्री को लिख सकते हैं हम fourteen multiplied by fourteen multiplied by fourteen, ठीक है। अब यहाँ पर हम यदि ब्रेक कर दें सेवन और टू में, तो इस फोर्टीन को लिख सकते हैं seven multiplied by two multiplied by इस फोर्टीन को लिख सकते हैं सेवन मल्टीप्लाइड बाई टू, यहाँ पर लिख सकते हैं सेवन मल्टीप्लाइड बाई टू। देखिए सेवन सेवन जो है कितनी बार आया यहाँ पर, थ्री टाइम्स, तो हम लिख सकते हैं सेवन Cube मल्टीप्लाइड बाई जो बचा हुआ इसको लिख दीजिए टू टू जो फोर टू जो एट मीन्स एट।
तो यहाँ पर मतलब क्या कर रहा है, 3744 ये जो है, जो कि Cube ऑफ 14 है, ये जो नंबर है वो मल्टीपल है किसका, इसका सेवन टू the power three का। सिमिलरली हम यहाँ पे फाइंड करेंगे तो 21 multiplied by 21 multiplied by 21 is equal to, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कर देंगे हम थ्री इंटू सेवन, यहाँ भी कर लेंगे three into seven into three into seven, और देखिए सेवन जो है थ्री टाइम्स यहाँ पे आ चुका है, तो सेवन का पावर हम लेंगे थ्री मल्टीप्लाइड बाई थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन। सो फाइनली हमारा जो है यहाँ पर दिख रहा है कि 9261 जो कि है cube of 21 is a multiple of, this is a multiple of seven to the power three, ठीक है। अब सिमिलरली हम यहाँ पर निकालेंगे तो 28 का Cube करते हैं तो 28 into twenty eight into twenty eight is equal to, देखिए 28 को यदि ब्रेक करेंगे तो सेवन इंटू फोर आएगा, यहाँ भी कर लेंगे seven into four into seven into four, और ध्यान दीजिए सेवन सेवन एंड सेवन इन तीनों को यदि एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू the power three हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई फोर मल्टीप्लाई कर लिए फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। ओके, तो यहाँ पर देखिए हम कहेंगे कि 21,952 is a multiple of, multiple of seven to the power three. Similarly हम यहाँ पे करेंगे thirty five multiplied by thirty five multiplied by thirty five, thirty five को हम ब्रेक कर लेंगे seven into five multiplied by seven into five multiplied by seven into five. यहाँ पर देखिए सेवन थ्री टाइम्स, सो लिख सकते हैं हम सेवन Cube एंड जो बचा हुआ है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो हम कहेंगे कि 42,875 is a multiple of seven to the power three. ठीक है, यही तो यहाँ बोल रहा है कि the cube of a multiple of seven means cube of a multiple of seven, this is a multiple of seven, cube of multiple of seven, cube of multiple of seven, cube of multiple of seven and cube of multiple of seven, all these are multiple of sevens. So कह रहा है कि cube of multiple of seven is a multiple of seven to the power three. तो Cube करेंगे जो आएगा, मतलब ये जो आएगा ये, ये जो है मल्टीपल ऑफ है सेवन टू the power three का। तो देखिए इसको हम जब लिखे फैक्टर के फॉर्म में तो seven to the power three into one आ गया, इसका मतलब कि this is a multiple of seven to the power three. And thirty three thousand seven hundred forty four को भी जब हमने फैक्टर के फॉर्म में लिखा तो seven to the power three multiply by eight आ गया। मतलब ये भी बता रहा है कि ये जो नंबर है वह सेवन टू the power three का मल्टीपल है। Similarly all this we have verified clearly, clearly it is verified, it is verified that that the cube of cube of a multiple 7 is a multiple of 7 is a multiple of seven to the power three. देखिए यहाँ पर ये बहुत सिंपल भी यहाँ पर है कि यदि आप कोई भी सेवन का मल्टीपल लेते हैं तो सेवन का मल्टीपल सेवन इंटू ए के फॉर्म में रहेगा, ए कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है, ठीक है। जब इसका Cube करोगे आप तो जो Cube होगा, जो थ्री पावर होगा, वह दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो seven to the power three into A का पावर थ्री। तो यहीं पर बिल्कुल कंफर्म है और क्लियर है कि जब भी मल्टीपल आप सेवन लेंगे और उसका Cube करेंगे तो जो रिजल्टेंट आएगा उसमें जो है सेवन Cube एक फैक्टर होगा ही होगा, एंड देयरफॉर वो उसको हम बोल सकते हैं कि multiple of seven to the power three है ये। तो कॉन्सेप्ट यही है सिंपल, बस इसको थोड़ा सा एलोबरेट कर दिया गया है यहाँ पर। तो मुझे पता है कि आप समझ चुके होंगे पूरी तरह से। यदि फिर भी कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, यदि डाउट नहीं है तो बिल्कुल बेझिझक आप लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को और अपने दोस्तों को पहुंचा सकते हैं, दोस्तों को भेज सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। देखते रहिए, यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching, bye.